नमस्कार सभी को, मैं नील बेनीवाल Ours Education के इस प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं। HSSC के जो भी एग्जाम हुए उनका हमने सब्जेक्ट वाइज अलग अलग एनालिसिस करना स्टार्ट किया है। haryana GK के जो हर रोज जो है आपके लगभग haryana GK का एनालिसिस हम कर ही रहे हैं, लगभग आपकी क्लास आ रही है, तो जिन बच्चों ने नहीं देखी वो जाकर देख सकते हैं। अलग से प्ले लिस्ट जो वो बनाई हुई है। इसके अलावा कंप्यूटर का भी हमने किया है, साइंस का भी किया है, बाकी जो बचे हुए जो पेपर है उनका भी जल्दी मिल जाएगा। आज हम किसका करेंगे, आज हम India GK जो है उसका सोल्यूशन करेंगे। India GK के कौन कौन से क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं। अगर आप हरियाणा कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं या आप हरियाणा एसआई का अगर आपने फॉर्म अप्लाई किया है तो उसके लिए क्या है, आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। कैसे, टेस्ट सीरीज लगा के। कोई भी एग्जाम होता है उसकी तैयारी को बेस्ट बनाने के लिए हमें क्या टेस्ट सीरीज जरूर लगानी चाहिए। तो इसके लिए आप क्या करोगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है परीक्षा ऐप का, उसको जाके डाउनलोड करो और वहाँ पे हरियाणा के सेक्शन में जाके और वहाँ पे जो आप कोई भी टेस्ट सीरीज परचेज करोगे तो उसको आप hours fifty O U R S fifty जो है कोड यूज करोगे तो आपको पचास परसेंट का वहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा। आप जाकर एक बार जरूर चेक करें, काफी अच्छे लेवल की वहाँ पे टेस्ट सीरीज मिलती है। और अगर सीईटी की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए भी वहां पे टेस्ट सीरीज आप जाकर एक बार जरूर विजिट करें और एग्जाम की तैयारी को बेहतर बनाने के लिए टेस्ट सीरीज जरूर परचेज करें। देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया गया है कि स्वराज पार्टी का गठन जो है किसके द्वारा किया गया, तो स्वराज पार्टी। तो देखिए जब आपका असहयोग आंदोलन चलाया गया था कब, 1920 में, किसके द्वारा, महात्मा गांधी के द्वारा जो है इसको चलाया गया था। और बाद में क्या है आपका 1922 में, 1922 में कब, 5 फरवरी 1922 को आपका चौरा चौरी कांड हुआ था। आपने सुना ही होगा चौरा चौरी, हिस्ट्री का आपका काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, जो महात्मा गांधी के जितने भी आंदोलन है। देखिए चौरा चौरी कांड जो हुआ था उसके बाद क्या है असहयोग आंदोलन जो है इसको बंद कर दिया गया। और ये कहाँ पे था चौरा चोरी, तो ये गोरखपुर में था। गोरखपुर यूपी में जो आपका चौरा चोरी कांड हुआ था और इसमें जो है सत्रह पुलिस वाले जो है उनको जिंदा जला दिया गया था। इसके बाद क्या है ये आपका पांच फरवरी को हुआ, तो इसके बाद आपके ग्यारह फरवरी को जो है ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ बाईस को जो है आपका असहयोग आंदोलन जो है इसको स्थगित कर दिया गया, इसको वापस ले लिया गया। तो इसी के बारे में जो है आपका इसके बाद ही आपका क्या हुआ, कुछ एक जो क्रांतिकारी थे उन्होंने तो इसका सपोर्ट किया और कुछ एक ने इसका विरोध भी किया। और इसी के बाद क्या है आपका दिसंबर उन्नीस सौ बाईस में जो है आपका कौन सा एक गया का कांग्रेस कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, जो कि कौन सा गया कांग्रेस अधिवेशन जिसको बोला जाता है गया में। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी, चित्तरंजन दास ने की थी। किसने, चित्तरंजन दास ने जो इसकी अध्यक्षता की थी। और इसी अध्यक्षता के बाद जो है आपका कब, एक जनवरी उन्नीस सौ आपका तेईस को, एक जनवरी उन्नीस सौ तेईस को जो है किसका गठन किया गया, स्वराज पार्टी का। और किसके द्वारा, तो एक तो चित्तरंजन दास, सी आर दास जो बोला जाता है, एक मोतीलाल नेहरू, इनके द्वारा की गई थी। कौन सा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर बनेगा, चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू। तो ये आपका इसका राइट आंसर है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा, उन्नीस सौ बाईस का जो आपका गया अधिवेशन था इसमें तो चित्तरंजन दास ने अध्यक्षता की थी। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उन्नीस सौ चौबीस का, कौन सा, बेलगांव अधिवेशन था कांग्रेस का, बेलगांव अधिवेशन एकमात्र ऐसा कांग्रेस का अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता किसने, महात्मा गांधी ने की थी, इसलिए आप इसको नोट करोगे। ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका कांग्रेस अधिवेशन का। तो इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा आपके सामने कि विश्व व्यापार संगठन, आपको यहाँ पे थोड़ा सा विजिबल ना हो तो आप इसको पढ़ सकते हैं। The establishment of World Trade Organization WTO जो है इसकी आपकी स्थापना कब हुई, किस ईयर में हुई, जनवरी में हुई थी, ये तो इसने बता ही दिया। अब देखिए इसको समझने के लिए आपको ये देखना है कि इसकी स्थापना कब हुई। तो आपकी जो 1947 8 के पास जो है आपकी किसकी जी ए डबल टी जो है इसकी स्थापना हुई थी। इसका मतलब क्या होता है, जनरल, यहाँ पे G A double T general agreement को जो है इसी के स्थान पर किसकी स्थापना की गई, W T O World Trade Organization जो इसकी स्थापना की गई। तो कौन सा यहाँ पे जनवरी, एक जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर बनेगा, सेकंड ऑप्शन इसका। इसके अलावा डब्ल्यूटीओ जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो जेनेवा, जेनेवा स्विट्जरलैंड में जो है इसका, जेनेवा स्विट्जरलैंड में जो इसका आपका हेडक्वार्टर रहेगा, आप इसको नोट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि जर्मन विधानसभा जो है इसकी संघीय सभा को क्या कहा जाता है, तो जर्मन, जर्मन की आपकी क्या, तो कौन सी, बुंदेस्टाग, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है बुंदेस्टाग। अब देखिए जर्मन कौन सा, जर्मनी, जर्मनी का आपका एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा बनता है, जर्मनी का एकीकरण किसने किया, तो एकीकरण से जुड़ा हुआ काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इससे भारत से भी एक मेन जो पॉइंट बनता है वो रहेगा। इसका एकीकरण किसने, तो बिस्मार्क ने किया। ये क्वेश्चन तो आपका अभी के एग्जाम में पूछा भी गया है। इनका पूरा नाम तो शायद ओटो के नाम से, ओटो बिस्मार्क इस तरह का नाम था। बस आपको मेन ध्यान रखना क्या, बिस्मार्क ने जो है आपका जर्मनी का एकीकरण किया था, किसके लिए, एकीकरण के लिए आपका फेमस है। और इसी के बेस पर जो है आपका भारत का, यानी यह बिस्मार्क ऑफ इंडिया किसे बोला जाता है, बिस्मार्क ऑफ इंडिया किसे बोला जाता है, तो वो आपका सरदार वल्लभ भाई पटेल को बोला जाता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल को आपका बिस्मार्क ऑफ इंडिया बोला जाता है, वल्लभ भाई पटेल को। और क्यों बोला जाता है, क्योंकि जब भारत आपका आजाद हुआ था उसके बाद क्या है, देश अलग अलग रियासतों में बंटा हुआ था, उसका एकीकरण करने में सबसे अहम योगदान किसका था, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल का था। और इसके साथ ही एक और ध्यान रखना, क्योंकि इन्होंने एकीकरण किया था, इनका जन्म देखिए कब, इकतीस, इकतीस अक्टूबर, इकतीस अक्टूबर 1875 को इनका जन्म हुआ था। इसीलिए क्योंकि एकीकरण किया था तो इसीलिए इनके जन्म दिवस पर कौन सा राष्ट्रीय एकता दिवस जो वो मनाया जाता है, राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है, या हम इसको क्या कह सकते हैं, national unity day, national unity day भी इसको बोल सकते हैं। तो वो आपका कब रहेगा, 31 अक्टूबर को। और ये आपका कौन सा रहेगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल की याद में मनाया जाता है। इसके अलावा सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है इनको सरदार की उपाधि किसने की, बारदोली सत्याग्रह जो हुआ था उसमें वहां की महिलाओं ने जो है इनको सरदार की उपाधि दी थी। तो ये इतनी चीज नोट करोगे। और यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया देखिए जर्मन विधानसभा की आपकी कौन सी बुंदेस्टाग रहेगी, और यहाँ पे जो डाइट दिया हुआ ये किसकी, तो जापान की जो आपकी पार्लियामेंट है जापान की संसद, उसको डाइट के नाम से जाना जाता है। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए कि 27 ईसा पूर्व जो है रोम के प्रथम सम्राट अगस्टस के द्वारा स्थापित शासन को क्या कहा जाता है, तो क्या प्रिंसिपेट, ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर है। अब देखिए यहाँ पे आपके कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए, तो वर्ल्ड हिस्ट्री से आपके काफी सारे क्वेश्चन पूछे गए इन एग्जाम में। हो सकता है आगे आने वाले एग्जाम्स में ना पूछे जाए, लेकिन हो सकता है पूछे भी जाए। आपको पता है HSSC का कोई भी पैटर्न फिक्स तो है नहीं, लेकिन इन एग्जाम में आप आगे भी देखोगे कि किस किस तरह के आपके वर्ल्ड हिस्ट्री के क्वेश्चन दिए गए हैं। तो इसकी मैं पीडीएफ शेयर करूंगा वर्ल्ड हिस्ट्री की, आप जाकर चेक कर सकते हैं। मेरे साथ एक भाई ने शेयर की थी, वो मैं आपके साथ करूंगा। टेलीग्राम चैनल पे आप जाकर वहां से काफी अच्छे नोट्स जो है बनाए हुए हैं, आप वहां से जो है वर्ल्ड हिस्ट्री की तैयारी कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट, और बाकी ये जो आपके haryana GK के क्वेश्चन है इनकी अलग से क्लासेस चल रही है, जिन बच्चों ने नहीं देखा वो जाकर देख सकते हैं। यहाँ से भी आपकी काफी सारे नए क्वेश्चन जो वो कवर हो जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि वर्ष 1910 में जो है शाही जापान ने किस देश को अपने उपनिवेश के रूप में मिला लिया था, तो कौन सा, कोरिया को मिला लिया था। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका वो राइट आंसर रहेगा। इस और इसको कब तक अपने साथ मिलाए रखा था, तो आपको पता है जो सेकंड वर्ल्ड वार जो हुआ था उसके बाद आपका 1945 तक जब जापान ने आत्मसमर्पण कर लिया था तब तक जो है इसको इसका पार्ट समझा जाता था, किसका, जापान का कोरिया को, और कौन सा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि Punjab was declare as a new province of British India after. तो पंजाब को जो है आपका ब्रिटिश भारत का नया प्रांत घोषित किया गया, तो कब किया गया इसको, सेकंड आपका जो द्वितीय आंग्ल युद्ध था इसके बाद, तो 41 का कौन सा ऑप्शन नंबर बी बनेगा, द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध। ये कब हुआ, ये आपका 1848 से लेकर अठारह सौ उनचास के बीच में ये युद्ध चला था, और इसमें कौन जीता था, तो इसमें अंग्रेज जीत गए थे। और उसके बाद क्या है, जो पंजाब जो है इसको ब्रिटिश भारत का एक नया प्रांत बना दिया गया। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट है यहाँ पे कि पॉकेट वीटो जो है इसका मतलब क्या होता है, तो क्या किसी समय सीमा के बिना जो है बिल को अपने पास लंबित रखने की राष्ट्रपति का अधिकार होता है, power of the president to keep the bill pending with him without any time limit. तो कौन सा, ये आपकी पॉकेट वीटो होती है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। अब देखिए राष्ट्रपति से आपके कौन कौन से क्वेश्चन, राष्ट्रपति या प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट जो है इनकी आपकी उम्र कितनी होती है, एज कितनी होती है, तो पैंतीस वर्ष जो इनकी उम्र होनी चाहिए। आर्टिकल कौन सा रहेगा, तो आर्टिकल फिफ्टी टू रहेगा। इसके अलावा राष्ट्रपति जो अपना त्याग पत्र किसको देता है, त्याग पत्र, तो ये उपराष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र देता है। किसको, उपराष्ट्रपति को अपना <clears throat> त्याग पत्र देता है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद एक यहाँ से क्वेश्चन जो आप पूछा गया था, अगर आपको ध्यान होगा, कौन सा सामु जो समानुपातिक, समानुपातिक जो है आपका जो मत पद्धति जो बोला जाता है, यानी जिसके अकॉर्डिंग क्या है आपका चुनाव किया जाता है, तो वो कौन रहेगा, राष्ट्रपति। राष्ट्रपति का किसका, समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली जो है उसके तहत आपका चुनाव किया जाता है। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था, अगर आपको याद भी होगा तो ये भी आपको ध्यान रखना। और ये आपका चुनाव जो है ये आपके किस आर्टिकल में रहेगा, तो ये आप फिफ्टी फाइव में यहाँ पे, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपके जो है राष्ट्रपति से इतने सारे क्वेश्चन जो बन सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट देखिए यहाँ पे दिया गया कि वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में जो है दिसंबर में आपकी आयोजित कांग्रेस आपका अधिवेशन हुआ था, उसमें पूर्ण स्वराज की घोषणा की थी। ये कहाँ पे था, तो देखिए आपका कब हुआ, तो सबसे पहले जो आपका कांग्रेस में आपका उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन हुआ था, इसका आपका लाहौर अधिवेशन बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर रहेगा। और इसी में जो है आपकी किसकी पूर्ण स्वराज्य जो है इसकी घोषणा की गई थी। और इसके अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई, यानी इसके अध्यक्ष कौन थे, तो जवाहरलाल नेहरू जो है इसके अध्यक्ष थे, जवाहरलाल नेहरू। और इसी के बाद क्या है आपका इसी साल यानी इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को रावी नदी के तट पर जो है आपका नया झंडा जो बनाया गया था, नया झंडा जो बनाया गया था उसको कहाँ पे फहराया था, तो रावी नदी के तट पर, रावी नदी के तट पर जो इसको फहराया गया था। कब, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को। और इसी के बाद क्या है आपका छब्बीस जनवरी, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस को जो है आपका क्या प्रथम स्वाधीनता दिवस या स्वतंत्रता दिवस बोला जा सकता है, ये मनाने की घोषणा की गई थी। और आपका कौन सा, तभी से आपका छब्बीस जनवरी को कौन सा स्वतंत्रता दिवस या स्वाधीनता दिवस जो वो मनाना शुरू कर दिया था। तो कौन सा रहेगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे लाहौर अधिवेशन।
इसके बाद नेक्स्ट आपका कि वर्तमान में हमारे देश में कितने जैवमंडल संरक्षण क्षेत्र या बायोस्फीयर रिजर्व जिनको बोला जा सकता है स्थापित किए हुए हैं, तो आपके how many biosphere reserve have been setup in the country at present, तो कितने 18 रहेंगे, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। महासागर की ऊपरी सीमा जो है, ऊपरी परत जो है, उसको क्या सीमा के नाम से जाना जाता है, जैसे एस I am ए के नाम से ये जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? क्योंकि एस आई का मतलब होता है सिलिका और एम ए का मतलब क्या होता है आपका मैग्नीशियम होता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा, ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए यहाँ पे, जो कि दिया हुआ महासमुद्र की ऊपरी परत जिसमें सिलिका होती है और मैग्नीशियम होता है, और सिलिका का ही एस आई यूज हुआ है और एम ए का आपका मैग्नीशियम का, इसीलिए आपको इसका सीमा जो है वो बोला जाता है। कौन सा बनेगा? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे right answer. I S F R 2019 की आपकी जो रिपोर्ट आई थी उसके अनुसार क्या है आपका किस राज्य में देश का सबसे बड़ा मैंग्रोव कवर है, तो किस में हो जाएगा 34 का राइट आंसर बनेगा पश्चिम बंगाल में। तो पश्चिम बंगाल में आपका जो राज्य में देश का सबसे बड़ा मैंग्रोव कवर है, तो इसको आपको ध्यान रखना है। इसके बाद भारत का संविधान जो है संशोधन किस संविधान संशोधन के तहत जो है दल बदल विरोधी संशोधन जो है उसके रूप में जाना जाता है, यानी वो कौन सा है, तो वो कौन सा रहेगा आपका बावनवां संविधान संशोधन, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए बनेगा। और ये कब हुआ, तो ये 1985 में आपका ये संशोधन हुआ था। और इसमें आपका जो क्या किया गया था कि जो आपके एक पार्टी से दूसरे में चले जाते हैं, यानी जो दल बदल लेते हैं, उसके ऊपर यह संशोधन किया गया था। तो कौन सा बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी में। और इसके ऊपर जो है आपके जो पर, जो प्रावधान जो दिए गए हैं वो आपकी किस अनुसूची में प्रावधान जो है इसके सारे वो आपकी किस अनुसूची में, तो अनुसूची दसवीं जो है वो आपकी दसवीं अनुसूची आपको पता है टोटल कितनी है, तो बारह अनुसूची है, उसमें से दसवीं जो है आपकी किससे दल बदल से आपकी जुड़ी हुई है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा ग्यारहवीं किसी है, तो ग्यारहवीं आपकी पंचायती राज से जुड़ी हुई है, और बारहवीं आपकी किससे है, तो आपकी नगर निगम नगर निकाय से आपकी जो अनुसूची बारहवीं जुड़ी हुई है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट और बाकी जो यहाँ पे दिए गए हैं इनको भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं कौन कौन से संविधान संशोधन है ये। यहाँ पे आपका कौन सा जो बयालीसवां संविधान संशोधन जो है ये काफी इंपॉर्टेंट है और कई बार क्वेश्चन पूछा गया। एक तो बयालीसवां, एक दूसरा चौवालीसवां, दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है। अभी हम बयालीसवां डिस्कस करते हैं। तो बयालीसवां आपका कब हुआ, तो देखिए चार और दो छह इन दोनों को जोड़ेंगे तो यानी उन्नीस सौ छिहत्तर में जो आपका बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था। और इसमें क्या क्या किया गया था, इसमें आपके तीन शब्द जोड़े गए थे, कौन कौन से थे, तो एक आपका एकता और अखंडता था, दूसरा समाजवाद, तीसरा आपका धर्मनिरपेक्ष। ये तीनों के तीनों शब्द आपके बयालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था इसमें जोड़े गए थे। इसके अलावा आपकी जो लोकसभा और विधानसभा की सीट है, लोकसभा और विधानसभा की आपकी विधानसभा का जो इनका कार्यकाल यानी टाइम कितना किया गया, पहले पांच वर्ष था, फिर इनको छह वर्ष किया गया आपका कब, बयालीसवें संविधान संशोधन में। लेकिन जब आपका दो साल बाद 1978 में आपका चौवालीसवां संविधान संशोधन हुआ तब इनको वापिस से छह से आपका कितना पांच कर दिया गया। ये भी आप इसको ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए कि अरविंद केजरीवाल के संबंध में आपको यह बताना है कि इन कथनों पर आपको विचार करना है। तो सबसे पहला देखिए कि इनको 2006 में रेमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित किया गया था, तो बिल्कुल सही है ये वाला। उसके बाद देखिए वह आम आदमी पार्टी जो है ए आप ए डबल ए पी जो यहाँ पे दिया हुआ है इसके राष्ट्रीय संयोजक है, तो ये भी बिल्कुल सही है। इसके अलावा तीसरा देखिए कि वह एक पूर्व भारतीय प्रशासनिक अधिकारी था, तो बिल्कुल इन्होंने जो है आई ए एस सर्विस के ऑफिसर नहीं थे, ये I R S जो है इसके ऑफिसर थे इसके अकॉर्डिंग।
आईआरएस यानी इंडियन आपका रेवेन्यू सर्विस जो है इसमें इन्होंने सर्विस की है, तो कौन सा ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे गलत हो जाएगा, तो कौन सा पहला भी सही है दूसरा भी सही है, तो इसके अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा जो आपने सुना होगा आरटीआई राइट टू इन्फॉर्मेशन जो है ये किसके संघर्ष के द्वारा आया था, यानी अरविंद केजरीवाल का जो है इसमें अहम रोल रहा था आरटीआई को लागू करने में, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा इन्होंने जो है आप पार्टी जो है इसका गठन कब किया, जो आप आम आदमी पार्टी जो है 2012 में जो इसका गठन किया गया, कब 2012 में आम आदमी पार्टी का, और अभी प्रेजेंट टाइम में ये दिल्ली के मुख्यमंत्री के तौर पर कार्यरत है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे देखिए आपको सही मिलान करना है, सही मैच करनी है। सबसे पहले विजयनगर साम्राज्य की स्थापना। अब इस तरह के जब आपके सामने क्वेश्चन आएंगे तो आपको क्या करना है, जो जो क्वेश्चन आपको आते हैं पहले आप वो मैच करें। जब जैसे पानीपत का प्रथम युद्ध, ये तो आजकल बच्चे बच्चे को पता है, तो कौन सा हो जाएगा चौथे का आपका 1526, तो चौथे का कौन सा बनेगा सेकंड ऑप्शन। अब यहाँ पे देखिए कौन सा आपका इसके अकॉर्डिंग या तो ये होगा या तो ये होगा, यानी ये दोनों तो हमारे वैसे ही कर चुके हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए वास्को डी गामा भारत कब आया, तो चौदह सौ अठानवे में आया, तो दूसरे का आपका पहला बनेगा, तो दूसरे का यहाँ पे पहला जो है ये इसमें भी है इसमें भी है। इसके अलावा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो है इसकी स्थापना कब सोलह सौ ईस्वी में हुई थी, तो आपकी कब सोलह सौ ईस्वी में, और इस समय कौन सा, तो मुगल शासन जो है चल रहा था, मुगल शासन। चलिए आपके लिए क्वेश्चन रहेगा इस समय जो है कौन सा मुगल शासन, मुगल शासक जो है वो शासन कर रहा था, ये कमेंट करके बता देना। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो इसकी स्थापना सोलह सौ ईस्वी में हुई थी, तो कौन सा आपका थर्ड का बनेगा, कौन सा फाइव, तो इसके अकॉर्डिंग कौन सा ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है इसका राइट आंसर रहेगा। तो इस तरह से आपके सामने जब क्वेश्चन आए तो हम इस तरह से इनको सोल्व करेंगे। जैसे अभी विजयनगर साम्राज्य जो इसका मुझे भी नहीं पता था, तो मैंने क्या किया इसको एक बार लीव किया, तो ये तो लगभग आपके चांस होते हैं नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी फाइव भी मान के चल सकते हैं कि इस तरह से आपके जो है राइट आंसर यहाँ से निकल जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट, और एक ये जो जितने भी पंचायती राज से जुड़े हुए क्वेश्चन है ये आपके लगभग यूं मान के चलें आपके 20 तारीख तक आपके जितने भी पेपर हुए इनमें चालीस, तीस से 40 क्वेश्चन होंगे शायद। ये सारे के सारे हम अलग से डिस्कस करेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है आपके ग्राम सचिव के एग्जाम के लिए। क्या पता यहाँ से भी डिटो क्वेश्चन आपके रिपीट हो जाए, तो इनके एक अलग से बीस तीस क्वेश्चन जितने भी बनेंगे वो सारे हम छोटी सी क्लास में डिस्कस कर लेंगे। वर्ष 1946 में जो है भारतीय संविधान सभा का उद्देश्य प्रस्ताव जो है किसके द्वारा पेश किया, तो देखिए आपका जब संविधान सभा जब बनाई गई तो उसकी संविधान सभा की पहली बैठक जो है, पहली बैठक जो है वो कब हुई, तो वो आपकी यहाँ पे एक सेकंड ये यहाँ पे नोट करते हैं। देखिए इसकी पहली बैठक जो है वो कहाँ पे हुई, तो पहली बैठक कहाँ पे क्या कब हुई, तो ये आपकी 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। और इसमें क्या है आपके अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे कौन, सच्चिदानंद सिन्हा। सच्चिदानंद सिन्हा जो है इनको अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था। क्यों, क्योंकि ये काफी ज्यादा एज के थे। इसके बाद इसके दो दिन बाद ही जो है दूसरी बैठक होती है ग्यारह दिसंबर को, इसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है इनको स्थायी अध्यक्ष बनाया जाता है। और इसके दो दिन बाद दोबारा से जो है आपका कौन सा तेरह दिसंबर को आपकी तीसरी बैठक होती है। और इसी बैठक में जो है आपका कौन सा उद्देश्य प्रस्ताव जो है इसको पेश किया जाता है। और उद्देश्य प्रस्ताव में आपका क्या होता है, ये एक संवैधानिक संरचना के ढांचे, जो आपका संविधान जो था उसके एक ढांचा और उसकी संरचना के बारे में बताया जाता है और इसी को बाद में जो आपकी प्रस्तावना के रूप में यूज कर लिया गया। तो कौन सा इस उद्देश्य प्रस्ताव को किसके द्वारा, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इसको पेश किया गया। कौन सा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और इस प्रस्ताव को जैसे कब तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को इसको पेश किया गया और कब बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है इसको सर्वसम्मति से इसको स्वीकार कर लिया गया। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, इसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे कि इटली के क्रांतिकारी ग्यूसेप माजिनी ने यंग यूरोप नामक समाज की स्थापना कहाँ की थी? तो कहाँ? तो 78 का राइट आंसर कौन सा बनेगा? बर्न में, ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर है। तो देखिए इस तरह के आपके जो क्वेश्चन है जो वर्ल्ड हिस्ट्री के या हम वर्ल्ड जीके के बोल सकते हैं, हिस्ट्री वर्ल्ड हिस्ट्री के भी काफी सारे क्वेश्चन है। तो ये सारे के सारे कोशिश करूंगा एक पीडीएफ जो मैंने आपको बोला है टेलीग्राम पर आपके साथ शेयर की जाएगी, वहां पर जाकर जो है आप इन क्वेश्चन की तैयारी कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे रहेगा कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग जो है इसकी स्थापना कब हुई? तो कब हुई? यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो है 1993 में जो है इसकी स्थापना हुई थी। इसके बाद और यहाँ पे देखिए इंग्लिश में हमारे पास ये पेपर अवेलेबल नहीं है, इसलिए यहाँ पे इंग्लिश का जो पार्ट है वो यहाँ पे नहीं दिख रहा। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग जो इसको हम क्या बोलते हैं, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन जो है वो बोला जाता है। स्थापना कब हुई इसकी? उन्नीस सौ तिरानवे में। हेडक्वार्टर कहाँ पे रहेगा? तो न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर रहेगा। और अभी प्रेजेंट टाइम में जो है इसके एग्जीक्यूटिव कौन है, जो करंट एग्जीक्यूटिव कौन रहेंगे? तो एच एल दत्तू जो है वो भी इसके प्रेजेंट टाइम में एग्जीक्यूटिव रहेंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट डैश को जो है 2017 में हिंदी साहित्य में योगदान के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रखना है, ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया किसके लिए जाता है? तो भारत की आपकी आठवीं अनुसूची जो है, आठवीं अनुसूची, और आठवीं अनुसूची में टोटल कितनी भाषाओं का जिक्र है? तो बाईस, इसको 22 भाषाओं का इसमें जिक्र है। और इन 22 भाषाओं में से अगर जो है कोई इसमें किसी एक भाषा में लिखता है तो उसके लिए क्या है वो आ, मतलब जो इस पुरस्कार के लिए आपका एलिजिबल होगा ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए कौन, जो इन 22 भाषाओं में से किसी एक में आपका लिखता है, यानी ये आपका साहित्य का जो है आपका पुरस्कार हो जाएगा। और दो हज़ार सत्रह में जो है किसको हिंदी साहित्य के लिए दिया गया था? कृष्णा सोबती को। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। और सबसे पहला अगर पूछ ले, सबसे पहला तो किसको? जी शंकर कुरूप को मिला था। जी शंकर कुरूप को ये दिया गया था किसके लिए? मलयालम भाषा के लिए। और इसके अलावा अभी अगर प्रेजेंट टाइम की बात करें, ये तो था 2017 का, इसके अलावा 2018 और 2019 ये भी आप नोट करें। तो देखिए 2018 जो दिया गया है ये किसको? तो अमिताभ घोष को, अमिताभ अमिताभ घोष को आपका जो है 2018 का दिया गया है। और 2019 का किसको? तो अक्कितम अक्कितम अच्युतम अक्कितम अच्युतम नंबूदरी, अक्कितम अच्युतम नंबूदरी को जो है ये 2019 का जो है आपका ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है। अब आपको यहाँ पे लैंग्वेज भी ध्यान रखनी है, जैसे कृष्णा सोबती को किसमें, तो हिंदी साहित्य में दिया गया था। अमिताभ को किसको, तो इनको अंग्रेजी में, इंग्लिश भाषा के लिए इनको दिया गया था। और दो हज़ार उन्नीस में जो अक्कितम अच्युतम नंबूदरी जो है इनको किसके लिए, मलयालम भाषा के लिए दिया था। तो किसके लिए, मलयालम भाषा के लिए। ये सारे के सारे क्वेश्चन जितने भी बताए हैं सारे इंपॉर्टेंट है। आठवीं अनुसूची में कितनी टोटल बाईस भाषाओं का जिक्र है। शुरू में जब आपका संविधान बना था तब कितनी थी, तो वहां पे चौदह भाषाएं थी। उसके बाद आठ नई भाषाएं भी जोड़ी गई है, वो भी हम अलग से इनको डिस्कस कर लेंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है कौन था आपका ऑप्शन डी इसका जो है वो राइट आंसर बनेगा, कृष्णा सोबती। नेक्स्ट है यहाँ पे कि निम्न में से किस राज्य या राज्यों को अंग्रेजों के द्वारा लैप्स का सिद्धांत जो है इसकी नीति करके कब्जा किया गया। तो लैप्स की नीति हम बोल सकते हैं जो कि यहाँ पे डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स इसको इंग्लिश में बोला जाता है, हिंदी में इसको क्या, तो हड़प की नीति जो है इसको बोला जाता है, हड़प की नीति, हड़प की नीति जो इसको बोला जाता है। इसके तहत जो है कौन कौन से आपके रियासत जो है कौन कौन से राज्य को कब्जा किया गया था। तो सबसे पहले तो ये ध्यान होना चाहिए किसके द्वारा लागू की गई, तो किसके द्वारा, डलहौजी के द्वारा इसको लागू किया गया। किसके द्वारा, डलहौजी के द्वारा इसको लागू किया गया। और इसी के तहत आपका इसका मतलब क्या बनता है कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स या हड़प की नीति कि अगर किसी राजा का जो है वंशज यानी उसका खुद का खून जो है उसका बेटा ना हो रियल में, तो वो क्या होता है, वो जो आपके राज्य जो है वो रियासत है वो अंग्रेजों के हिस्से में आ जाएगी। ये जो आपकी नीति बनाई गई थी डलहौजी के द्वारा, और इसके तहत ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में आया है कि इसके तहत सबसे पहला जो रियासत है, सबसे पहला राज्य जो है वो कौन सा, तो सतारा हड़पा गया था। कब, 1848 में। तो ये आपको ध्यान रखना है, सतारा जो है वो सबसे पहले हड़पा गया था। इसके अलावा संबलपुर भी, उदयपुर भी, ये सारे के सारे आपके हड़पे गए थे। तो इसके अकॉर्डिंग कौन सा ऑप्शन नंबर डी जो है इसका वो राइट आंसर बनेगा। और इसी के तहत आपका कौन सा झांसी जो है, झांसी आपको पता है कौन, राव गंगाधर यहाँ के राजा थे और उनकी पत्नी रानी लक्ष्मीबाई थी। और इनके क्या है, इनके खुद का बेटा नहीं था, इन्होंने जो है गोद एक बेटा लिया था, तो इसीलिए जो है झांसी को भी इन्होंने हड़प लिया था। कब, तो अठारह सौ तिरपन में जो है झांसी को इसी नीति के तहत हड़प लिया था, ये भी आप ध्यान रखोगे। तो इसका आपका राइट आंसर बनेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। नेक्स्ट है यहाँ पे कि किसी भी देश के कानून बनाने का अंतिम अधिकार किसे होता है, तो किसे, संसद को होता है, पार्लियामेंट को। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर है, संसद। पार्लियामेंट जो इसका आर्टिकल कौन सा हो जाएगा, तो कौन सा आर्टिकल 79 में जो आपका पार्लियामेंट या संसद का जिक्र है। इसके अलावा राष्ट्रपति कौन सा, तो आर्टिकल बावन में है। इसके बाद उपराष्ट्रपति, ये तीनों के तीनों आपको याद करवाता हूँ, देखिए अभी के अभी आपके याद हो जाएंगे। तीन आर्टिकल आपको अच्छे से कवर हो जाएंगे। एक तो आपका राष्ट्रपति है, शॉर्ट में लिखता हूँ, एक आपका उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति इसको यू से डिनोट करते हैं, एक आपका प्रधानमंत्री है। तो देखिए राष्ट्रपति आपका कौन सा, तो राष्ट्रपति का आपका आर्टिकल बावन होता है। इसमें हम ग्यारह ऐड करेंगे तो आपका कौन सा उपराष्ट्रपति का बन जाएगा कितना, तिरसठ, और इसी में हम ग्यारह ऐड करेंगे तो कौन सा सेवेंटी फोर, ये आपका प्रधानमंत्री का जो है आर्टिकल रहेगा। तो ये तीनों के तीनों आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं। और देखिए राष्ट्रपति की जो है आयु कितनी, पैंतीस वर्ष जो है वो आयु होना चाहिए, और उपराष्ट्रपति की कितनी, ये क्वेश्चन तो आप ही छोड़ देते हैं। इसके अलावा प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री की जो है वैसे तो कोई एज डिसाइड है नहीं संविधान में, लेकिन प्रधानमंत्री की जो आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है कि या तो ये लोकसभा का सदस्य होना चाहिए, राज्यसभा का सदस्य होना चाहिए। इसके अकॉर्डिंग देखिए राज्यसभा की आपकी तीस वर्ष है, लोकसभा की आपकी पच्चीस वर्ष है, तो इसके अकॉर्डिंग कौन सी मिनिमम एज जो है वो आपकी राष्ट्रपति सॉरी प्रधानमंत्री की कितनी होनी चाहिए, पच्चीस वर्ष हो सकती है। ये आपके सिर्फ इसी फैक्ट से आपकी बनती है, वैसे रियल में जो है आपका कहीं भी जिक्र नहीं है। तो यहाँ पे कौन सा बनेगा आपका संसद, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, तो I think आज की क्लास में हम इतना ही रखते हैं, बाकी जो बचे हुए क्वेश्चन है वो हम जल्दी कवर करेंगे। इसको क्या है, हम सीरीज स्टार्ट की है, इसको सीरीज को बिल्कुल हम एंड तक लेके जाएंगे और आपके काफ़ी सारे लगभग जो है जीके का आपका जो है लगभग जो सिलेबस है वो कवर किया जाएगा। यहाँ पे हम क्या करें, प्रीवियस ईयर पेपर भी जो कवर हो रहा है, साथ में हमारे अदर जीके भी जो है वो कवर हो रही है। तो I think ये हमारा छोटा सा एफर्ट है जो आपको अच्छा लगेगा। और इसमें क्या है आपके लिए मेन इसका फायदा कब होने वाला है, जब आप जो है इसके नोट्स बनाओगे और नोट्स बनाकर क्या है आप इनको रिवाइज करोगे, तभी इसका फायदा है। सीधा बैठ के देखने से इसका कोई फायदा नहीं होने वाला। तो I think class आपको अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी है तो इसको लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें।
अगर पहली बार चैनल पे आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि जो भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। इसके साथ ही जो भी पेपर अभी हुए हैं, जो भी एग्जाम हुए हैं, उनकी पीडीएफ एक एक करके जो आपके टेलीग्राम पे अवेलेबल करवाई जा रही है, आप जाकर वहां से भी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी तैयारी कर सकते हैं। इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत।